हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं धाई करोड में सड़क का निर्मान दस दिन में ही उधरने लगा डामर सड़क निर्मान शुरू होने पर ग्रामिनों को भी लगा कि उनको परिशानी से निजात मिल गई है लेकिन उनकी ये उमीदे दस दिन में ही काफूर होने लग गई है सड़क निर्मान को महस दस दिन ही गुजरे हैं कि अब इसका डामर उधरना शुरू हो गया ऐसे में रोड में घटिया सामगरी के उपयोग एवं गुनवत्ना को लेकर भी सवाल्या निशान लगने लगी है वहीं ग्रामिन भी सड़क के टिकाओ पन को लेकर चिंतित नजर आ रहे हैं दरसल उपखन मुख्याले से बाडमेर सहरल तक बनने वाली इस सड़क के लिए सरकार की ओर से 2 करोड 42 लाक रुपए का बजट स्वीकृत हुआ है जिन में प्रती किलोमेटर करीब 22 लाक रुपए की लागत का अनुमान है सड़क निर्मान को लेकर ग्राविनों इवं स्थानिय बाशिंदों ने आरोप लगाया है कि जो डामर सड़क निर्मान के 10 दिन बाद ही शतिग्रस्त हो जाए तो गुनवत्ता में खरी नहीं उतर सकती है जबकि इस नवीन निर्माना धीन सड़क के बढ़ने के महस 10 दिनों में इतनी जोर्च की बारिश भी नहीं हो पाई है 5 तन पहले महस शाम के वक्त एक बार बारिश हुई है ऐसे में सहच ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि ठेकेदार पर कारवाई की जगा अधिकारी ठेकेदार का बच्चा आफ करते नजर आ रहे है बागोडा से जागरूप टीवी की रिपोर्ट